अयोध्या धाम में राम मंदिर निर्माण के दूसरे चरण का कार्य लगभग पूरा हो चुका है। तो वहीं फरवरी माह से मिर्जापुर व जसवंतपुर के ग्रेनाइट पत्थरों से प्लिंथ का निर्माण प्रारंभ किया जाएगा, जिससे दिसंबर 2023 तक श्री रामलला को अपने स्थायी मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कर दिया जाए। राम मंदिर निर्माण में 40 फुट ऊंची चट्टान का निर्माण कराया गया, जिस पर फाउंडेशन के दूसरे चरण में 5 फुट ऊंचे राफ्ट का निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए निर्माण स्थल पर 32 ब्लॉकों में कराया जा रहा है, जो कि लगभग 95% कार्य पूरा कर लिया गया। जिसके बाद मिर्जापुर से 3000 बलुआ पत्थर के ब्लॉक व 4000 यशवंतपुर के ग्रेनाइट पत्थरों से प्लिंथ का निर्माण किया जाएगा, जिसका कार्य फरवरी से शुरू किया जाएगा। तो वहीं मंदिर की सुरक्षा में पश्चिम उत्तर दिशा की ओर रिटेनिंग वॉल के निर्माण की प्रक्रिया शुरू कर दी है। वहीं राम मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय के मुताबिक राम मंदिर निर्माण को लेकर चल रहे फाउंडेशन के सेकेंड फेज में राफ्ट निर्माण का कार्य लगभग पूरा हो चुका है। कुछ 5 से 10 अधिक कार्य शेष हैं, जो कि जल्द पूरे कर लिए जाएंगे। वहीं बताया कि इसके बाद प्लिंथ निर्माण का कार्य प्रारंभ होगा। फरवरी के अंतिम सप्ताह में प्रारंभ कर दिया जाएगा। कहा कि पत्थरों को उठाने के लिए ऊंचाई पर पत्थरों के रखने के लिए 2 टावर क्रेन लगाया जा रहा है, जिसमें एक पूर्वी दक्षिणी कोने पर और दूसरा पश्चिमी और उत्तरी कोने पर खड़े हो गए हैं। चंपत राय ने बताया कि हमारी इच्छा है कि दिसंबर 2023 में भगवान श्री रामलला अपने मूल गर्भगृह पर प्राण प्रतिष्ठित कर देंगे। इसके साथ मंदिर की सुरक्षा को लेकर भूमि के अंदर मिट्टी के कटान को रोकने वाली दीवार रिटेनिंग वॉल की तैयारियां शुरू हो गई हैं।
भाई फाउंडेशन का काम मैं कह सकता हूं 5 या 10% बचा है। मैंने कोई नापतोल नहीं की है लेबोरेटरी में परसेंटेज की, लेकिन 5 या 10% ज्यादा नहीं है। अर्थात राफ्ट, वो राफ्ट क्या है?
राफ्ट।
Second phase of foundation. चट्टान बन गई, अब उसके ऊपर कंक्रीट बढ़ रहा है 5 फीट ऊंचा, वो लगभग लगभग पूरा हो गया है। मैंने 10% उसी में बचा लो। उसके बाद पत्थरों को एक के ऊपर एक रखकर प्लिंथ तैयार होगी। हम सोचते हैं शायद फरवरी के अंत में या मार्च के प्रारंभ में प्लिंथ के पत्थरों को जोड़ने का काम प्रारंभ कर देंगे। पत्थरों को उठाने के लिए, ऊंचाई पर पत्थर को रखने के लिए 2 टावर क्रेन, एक टावर क्रेन पूर्वी दक्षिणी कोने पर और दूसरी टावर क्रेन पश्चिमी उत्तरी कोने पर, ऐसी 2 टावर क्रेन खड़ी हो गई हैं। हम कोशिश करेंगे कि बहुत शीघ्र एक दिन रात्रि को आपको वहाँ जो काम रात में चलता है, दिन में नहीं चलता, उस कार्य को भी हम आपको दिखाएं।
मंदिर कब तक बन के तैयार होगा?
हमारा प्लानिंग है, हमारी इच्छा है, उस इच्छा के अनुसार फिर योजना बनती है कि हम दिसंबर 2023 उसमें भगवान को अपने मूल गर्भगृह के स्थान पर स्थापित कर देंगे, प्राण प्रतिष्ठित कर देंगे, जनता दर्शन करने लगेगी।
परकोटा का निर्माण शुरू हो चुका है।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। अगली खबर में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए PRSD news.
आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.prsdnews.in।